जय हिंद दोस्तों, welcome to fauzibaba classes. आज हम आपके सामने भारतीय सेना के सूरवीरों की एक ऐसी शौर्य गाथा लेकर के आए हैं जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता। यद्यपि भारतीय सेना ने आज तक जितने भी पराक्रम किए हैं वो सारे के सारे पराक्रम एक से एक बढ़कर के हैं, लेकिन <clears throat> 1971 का भारत पाकिस्तान का युद्ध इस विश्व इतिहास में एक ऐसा स्थान रखता है कि जो युद्ध भारत ने अपने लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए लड़ा था। आज हम उसी भारत पाकिस्तान के 1971 युद्ध की अमर गाथा आपके सामने लेकर के आए हैं। इस वीडियो को अंत तक सुनिए। ये भारतीय सेना की वीर गाथा किसी भी धर्म की, धर्म ग्रंथ की गाथा से कम नहीं। परोपकार के लिए अपनी जान और अपना सब कुछ न्यौछावर करने वाले सैनिक किसी साधु संत सन्यासी से कम त्यागी नहीं। आइए उसी वीर गाथा को आज हम सुनते हैं। दोस्तों, 1971 war क्यों हुआ, इसके पीछे की भूमिका क्या थी, कैसे हुआ और इसका परिणाम क्या हुआ, यह आपको भारतीय नागरिक होने के नाते भी जानना चाहिए और अपनी सेना के शौर्य गाथा के रूप में भी जानना चाहिए। इस वीडियो को खुद भी सुने, अपने बच्चों को भी जरूर सुनाएं। मित्रों, जब भारत पाकिस्तान <clears throat> का सेपरेशन हुआ 1947 में, तो पाकिस्तान सिर्फ, सिर्फ पाकिस्तान नहीं बना, तो ये पोर्शन वेस्ट पाकिस्तान और ये पोर्शन ईस्ट पाकिस्तान, जिसको आज हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। ये मुस्लिम आबादी तो थी, किंतु ये <clears throat> बंगाल के क्षेत्र में रहने वाली जो मुस्लिम आबादी थी ये ईस्ट पाकिस्तान के रूप में, और ये जो आबादी थी ये वेस्ट पाकिस्तान के रूप में सेपरेट हुई। पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान इनको बोलना है। वास्तव में इनका विभाजन तो धर्म के आधार पर हुआ, लेकिन 1947 से लेकर के और 68-69 तक भी इनके वहां लोकतंत्र नाम की चीजें सिर्फ कहने भर के लिए रही और उसके साथ में इनका विकास भी कुछ भी नहीं हुआ। 1967-68 के दौर में पूर्वी पाकिस्तान के एरिया में एक लीडर विकसित हुए, उनका नाम था शेख मुजीबुर रहमान। और वो जिस पार्टी को बिलोंग करते थे उस पार्टी का नाम था <clears throat> अवामी लीग। साथ ही साथ वेस्ट पाकिस्तान में जिस पार्टी का दबदबा था उस पार्टी का नाम था पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी। शेख मुजीबुर रहमान <clears throat> पूर्वी पाकिस्तान की भौगोलिक दृष्टि, पूर्वी पाकिस्तान की भौगोलिक स्थिति, यहाँ की भाषा, यहाँ की संस्कृति और वेस्ट पाकिस्तान से इसकी दूरी के आधार पर इसको एक अलग पहचान देना चाहते थे और इसको वो लीड कर रहे थे। वेस्ट पाकिस्तान के जो पीपुल्स पार्टी के नेता थे वो बार-बार इनके ऊपर यह आरोप लगाते थे कि यह भारत की आयरन लेडी प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी से मिलकर के यहां एक नया देश बनाना चाहते हैं और पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं। इसी आरोप में शेख मुजीबुर रहमान को, <coughs> को पाकिस्तानी आर्मी ने अरेस्ट करके जेल में बंद कर दिया। लेकिन उनकी लोकप्रियता के चलते हुए इतना बड़ा जन आंदोलन और आक्रोश खड़ा हुआ पूर्वी पाकिस्तान में कि 68 के लास्ट में उनको छोड़ना पड़ा। उनको अरेस्ट करते समय जो पाकिस्तानी आर्मी का तत्कालीन चीफ था उनका नाम था जनरल अयूब खान। जनरल अयूब खान को शेख मुजीबुर रहमान के गिरफ्तारी और उसके उनको छोड़ने के बाद में अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा विफलता के लिए। उसके बाद वहां की आर्मी चीफ का पद संभाला जनरल याया खान ने। याया खान ने <clears throat> 1969 और 70 और 69 के लास्ट में ये अनाउंसमेंट किया कि हम एक जनरल इलेक्शन कराएंगे। जनरल इलेक्शन जब हुआ तो वेस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के लोग लड़ रहे थे और यहां पर अवामी लीग लड़ रही थी। इलेक्शन के बाद एक्चुअली ये वेस्ट पाकिस्तान को लोगों को लगता था कि हम संख्या में ज्यादा हैं, हमारा <clears throat> हमारी पृष्ठभूमि ज्यादा है, हमारी शक्ति भी थोड़ी ज्यादा है, तो ये इलेक्शन होकर के भी यहां का आदमी जो शेख मुजीबुर रहमान है वो यहां तक तो राज करने नहीं पहुंचा है। बट उनकी <clears throat> उनका ये कैलकुलेशन गलत साबित हुआ। इलेक्शन के बाद शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी अवामी लीग को 167 सीट मिली, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मात्र 86 सीट मिली। बट अवामी लीग को यहाँ पे ज़ीरो मिला और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यहाँ पे ज़ीरो मिला। इन दोनों लोगों को अपने place of area of representation में ही बढ़त मिली। लेकिन नंबर गेम के आधार पर शेख मुजीबुर रहमान को बहुमत मिला and he is suppose to be decorated as prime minister of Pakistan. But what happened? Pakistani army और तत्कालीन सरकार के सहयोग से शेख मुजीबुर रहमान को ये शपथ लेने से रोक दिया गया और तत्कालीन जनरल <clears throat> याया खान ने उस इलेक्शन को ही मिलीजुली भगत करके कैंसिल कर दिया। मार्च के फ़र्स्ट वीक, फ़र्स्ट मार्च 1971 को जब इस इलेक्शन को अवैध घोषित कर दिया गया या निरस्त कर दिया गया या कैंसिल कर दिया गया, उसके बाद शेख मुजीबुर रहमान को तुरंत अरेस्ट भी कर लिया गया। उनके अरेस्ट के विरोध में बांग्लादेश की जो राजनीतिक <clears throat> हालात थी और वहाँ की जो जनता थी, शेख मुजीब मुजीबुर रहमान के अरेस्ट से इतना गुस्से में आ गई कि वहाँ पर बहुत भयंकर विद्रोह खड़ा हो गया। इस विद्रोह को दबाने के लिए पाकिस्तान की आर्मी ने बांग्लादेश की में रहने वाले, जिसको तब तक पूर्वी पाकिस्तान बोला जाता है, वहाँ के वासिंदों के ऊपर अमानवीय अत्याचार ऐसा शुरू किया कि जैसा अत्याचार इतिहास में कहीं नहीं मिलता। कहा जाता है दो से तीन लाख महिलाओं के बलात्कार हुए, तीस से पैंतीस चालीस लाख लोगों का कत्लेआम हुआ। उस समय कौन हिसाब रख रहा है जहाँ की कोई सरकारी व्यवस्था और तंत्र नहीं है। कत्लेआम हुआ और अत्याचार की सारी अमानवीय सीमा को बांग्लादेश के अंदर पाकिस्तानी आर्मी ने अंजाम दिया। इससे वहाँ के बांग्लादेश के रहने वाले लोग भाग भाग करके भारत में शरण आने के लिए, शरण लेने के लिए आने लगे और 10 लाख से ज़्यादा लोगों ने बंगाल और आसाम के रास्ते भारत में शरण ले लिया और शरणार्थी बन गए। इस हालात को देखते हुए तत्कालीन प्रधानमंत्री माननीय श्रीमती श्रीमती इंदिरा गांधी जी बहुत चिंतित हुई और उन्होंने भारत के उस समय के <clears throat> army chief general Sam Manekshaw को अपने ऑफ़िस में बुलाया और बुलाते ही सैम मानेकशा एक ऐसे ब्रेव सेनापति थे कि वैसे उनकी वीरता, उनकी जैसी वीरता और किसी सेनापति की आज तक देखी नहीं। इतने वीर सेनापति थे, इतने बोल्ड, इतने बहादुर। सैम मानेकशा को बुला करके <clears throat> इंदिरा जी ने पूछा, जैसे उनके ऑफ़िस में गए तो मानेकशा सर ने बोला कि क्या हुआ मैडम, आप बहुत चिंतित हैं। तो उन्होंने बोला हाँ मेरी चिंता का कारण है और वह है पूर्वी पाकिस्तान से भारत में आने वाले शरणार्थी। तो उन्होंने बोला, फिर आपने मुझे क्यों बुलाया? तो उन्होंने बोला, श्रीमती इंदिरा गांधी ने कि now you have to stop it. तो सैम मानेकशा सर ने बोला कि आप जान रही हैं आप क्या बोल रही हैं? You called me to stop it, it means a war, are you ready? Indira ji ने बोला yes I know, this may lead to war. तो सैम मानक, आप अटैक कर दीजिए। सैम मानेकशा सर ने बोला कि आपने मुझे काम दिया, मुझे कैसे और कब करना है, दिस इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. और अभी अप्रैल का एंड हो गया, मई जून में मानसून का महीना रहेगा, बांग्लादेश, आसाम, बंगाल की, की, की पूरी धरती बारिश और दलदल से <clears throat> भीगी रहेगी और हम अपने आर्मी का मूवमेंट उस स्थिति में नहीं करा सकते। और इसका मतलब होगा गलत समय पर आर्मी को भेजना मतलब हार। And I will fight a war only for winning, that was word of Sam Manekshaw. तो इंदिरा जी ने उनके कॉन्फिडेंस को देखते हुए बोला okay, decision will be yours but result will be mine. Sam Manekshaw sir ने उनको बोला ओके। अब इस दौरान जनरल सैम मानेकशा ने भारत के ईस्टर्न कमांड, आर्मी के ईस्टर्न कमांड के जो कमांड इन चीफ थे, जीओसी इन सी बोलते हैं, general officer commanding in chief, lieutenant general Arora sir, उनको बुलाया और उनको बोला <coughs> कि ये ऑपरेशन आपको करना है, इसके लिए तैयारी अभी से चालू कर दीजिए और कब करना है वो मैं आपको बताऊँगा। इन बिटवीन आर्मी का मूवमेंट, आर्मी की तैयारी, आर्मी की ट्रेनिंग, अभी क्या है, अब आर्मी को दूसरी, दूसरे के लैंड पर, दूसरे के टेरिटरी में जाकर ऑपरेशन करना था, सब चीजें ट्रेनिंग हमारी चलने लगी। इन बिटवीन पूर्वी पाकिस्तान में एक विद्रोही संगठन खड़ा हुआ जिसका नाम था मुक्ति वाहिनी।
जनरल सैम मानेकशॉ सर ने इंटरनली मुक्ति वाहिनी के लोगों को भी ट्रेनिंग और कुछ वेपन्स देना चालू किया, जिससे वो भी ट्रेन हो और वो भी वहाँ पर जो आर्मी अत्याचार कर रही है पाकिस्तान की, उनके खिलाफ लड़के खड़े हों। क्योंकि कहीं भी जहाँ जनता खड़ी हो जाती है, वहाँ तो सेना कितना दिन तक दबाएगी। इस दौरान पाकिस्तानी आर्मी का अत्याचार बदस्तूर जारी रहा और ये सब प्लानिंग करते करते दिसंबर 1971 का महीना आ गया। पाकिस्तान को यह जानकारी तो लग ही गई कि भारत डायरेक्टली तो नहीं, लेकिन इंटरनली मुक्ति वाहिनी को और पूर्वी पाकिस्तान को के लोगों को सपोर्ट कर रहा है, जिससे हमारी वहाँ डिफीट हो जाए। और इसी हड़बड़ाहट, गुस्से, बेचैनी और बुद्धिहीनता और मति मारे जाने की घटना के फलस्वरूप इस पागल पाकिस्तान ने थर्ड दिसंबर 1971 को बिना कुछ बात स्टार्ट किए भारत के कई सारे हवाई अड्डों पर एयर स्ट्राइक कर दिया, जिसमें अमृतसर, आगरा, पठानकोट, श्रीनगर, उत्तरलाई, जोधपुर आदि कई सारे फाइटर बेस थे और कई सारे रडार स्टेशनों को भी तबाह करने की कोशिश की। लेकिन जल्दीबाजी में किए हुए इस हमले से भारत का कुछ खास नुकसान नहीं हुआ। अब भारत को बिना बुलाए निमंत्रण भी मिल गया था, क्योंकि पहले अटैक चालू कर दिया। तीन दिसंबर की रात को श्रीमती इंदिरा गांधी ने भारत पाकिस्तान के बीच एक फुल फ्लेज्ड वार की घोषणा कर दी और भारतीय वायुसेना के जहाजों ने पाकिस्तान के लगे हुए दसों एयर बेसेज को इस तरह से नष्ट किया और रडार स्टेशनों को कि वह पूरे युद्ध तक उनका रनवे यूज़ के लायक ही नहीं रहा। इस तरह रनवे को डिस्ट्रॉय कर दिया। वार की स्ट्रेटजी में जहाज़ डिस्ट्रॉय करने से ज़्यादा ज़रूरी होता है रनवे को डिस्ट्रॉय <clears throat> यह घटना हो गई। अगले दिन 4 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान ने क्या सोचा कि भारत की तो पूरी आर्मी इस बॉर्डर पर लगी हुई है to support East Pakistan and Mukti Bahini.
यहां पर ये कमजोर पड़ रहे हैं। तो इन्होंने राजस्थान के रामगढ़ में लोंगेवाला नामक स्थान पर अटैक करने का प्लान बनाया। वास्तव में तीन तारीख को अटैक हुआ था, जस्ट चार तारीख को इतना आर्मी का मूवमेंट वहां नहीं पहुंच सका कि पूरी पूरी फौज वहां पे खड़ी हो पाए। तो इस लोंगेवाला में, लोंगेवाला जो पोस्ट था बिल्कुल बॉर्डर पर है, जैसलमेर के बॉर्डर पर है। लोंगेवाला पोस्ट पर भारतीय सेना के पंजाब रेजिमेंट के मात्र मात्र 120 जवान major kuldeep chandpuri सर के नेतृत्व में तैनात थे। इनके पहुंचते ही बीएसएफ ने इनको चार्ज दे दिया और वास्तव में भारतीय वायुसेना को भी नहीं पता था कि ये <clears throat> भारतीय सेना को नहीं पता था कि यहां से ये इतना सीवियर अटैक करेगा। और 4 दिसंबर की रात को pakistan ने की 10,000 से ज्यादा फौज लोंगेवाला में अटैक कर दी, टैंक वैंक सारी चीजें लेकर के। जैसे ही अटैक की सूचना मेजर चांदपुरी को मिली, इनके कमांड हेडक्वार्टर ने बोला कि भाई तुम्हारी संख्या वहां पे कम है और हम जब तक फोर्स भेजेंगे तब तक वो इतना अंदर आ जाएंगे और तुम सारे लोग हो सकता है कि उनके जाल में फंस जाओ और मारे जाओ, तो तुम उस पोस्ट को छोड़ करके पीछे आ जाओ, उनको अंदर घुसने दो, बाद में देखेंगे। लेकिन इस वीर बहादुर मेजर चांदपुरी ने, जिनकी वीरता की कुछ झलक आपने बॉर्डर फिल्म में देखी होगी, जो सनी देओल जिसका रोल कर रहे हैं, मेजर चांदपुरी ने यह पोस्ट छोड़ करके आने से मना कर दिया। मेजर चांदपुरी को डराया भी गया। उन्होंने बोला चाहे मेरा कोर्ट मार्शल हो जाए, चाहे मेरी जान चली जाए, मैं अपनी धरती दुश्मन के कदमों में छोड़ करके नहीं आऊंगा। आज रात या तो मैं यहीं मरूंगा या फिर इस धरती की रक्षा करूंगा। उन्होंने अपने जवानों से पूछा, जवानों ने बोला कि हम आपके साथ जिएंगे या मरेंगे। रात को जब उसकी सेना आगे बढ़ रही थी pakistan की, मेजर चांदपुरी ने कुछ सही में और कुछ डमी ऐसे डिब्बे बिछा दिए, ये दिखाने के लिए कि यहाँ पे लैंड माइन लगी हुई और अपने 120 जवानों को ऐसे तितर बितर करके एक डेढ़ किलोमीटर के दायरे में फैला दिया खाई के अंदर, बॉर्डर फ़ील्ड में आपने देखा हो। तो ये लोग क्या करते थे, और वहाँ का ब्रिगेडियर जो पाकिस्तानी आर्मी का था, वो टैंक लेके आगे बढ़ रहा था। तो जैसे ही टैंक आगे बढ़ा, इनके पास लैंडमाइन भी ज़्यादा नहीं थी, एक दो लैंडमाइन फट गई। फिर आगे बढ़ा, फिर फट गई। अब वो डर गया। वो वो उसने अपनी सेना को बोला कि भाई देखो, आगे बढ़ोगे लैंडमाइन है। पहले तो लैंडमाइन खोद के निकाल के फेंको, डिस्ट्रॉय करो, फिर आगे बढ़ो। और ये लोग दूर दूर तक फैल करके एक बार इधर से, एक बार इधर से पच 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 पर राउंड फायरिंग करते थे। तो उसको क्या लगता था कि इनकी सेना इतनी दूर तक फैली हुई है, इसका मतलब कि इनकी संख्या इतनी ज़्यादा है तभी तो दूर तक फैले। एक उधर से मार रहा है, एक उधर से मार रहा है, एक उधर से मार रहा है। तो वह इस कंफ्यूज हो गया और उसने बोला कि मुझे लगता है गुप्तचर ने गलत सूचना दी, ये 120 आदमी नहीं है, ये है बारह हज़ार आदमी। अब वो आगे बढ़ने से डर रहा था, ऊपर से लैंडमाइन कंफ्यूज कर दिया उसको। लैंडमाइन निकालते निकालते उसको सुबह चार बज गया। मेजर <clears throat> चांदपुरी वहाँ पर डटे हुए हैं, यह बात भारतीय वायुसेना को पता थी, लेकिन उस समय के जो हमारे हंटर जहाज़ थे वो नाइट फ्लाइंग नहीं कर पाते और वहाँ पर ऑपरेशन में हंटर को ही जाना था। सुबह होते हुए हंटर जहाजों ने उड़ान भर के इनकी पूरी सेना को डिस्ट्रॉय कर दिया, सारे टैंकों। और लोंगेवाला में पाकिस्तानी आर्मी बुरी तरह परास्त हो गई। और उसके बाद जो हमारा रीइंफोर्समेंट गया, पाकिस्तान के अंदर कई सैकड़ों किलोमीटर तक हमने कब्जा कर लिया। लेकिन कहानी वहीं पर नहीं रुकी। कहानी ये रुकी कि पहले पाकिस्तान आया था लड़ने ना, तो उसको मार तो पड़नी थी ज़बरदस्त। <clears throat> उसको मार पड़नी थी ज़बरदस्त। अब indian navy के जो चीफ थे, एडमिरल नंदा सर, उन्होंने इंदिरा जी से बोला कि दो जगह एयरफोर्स और आर्मी दोनों फाइट कर रही है, बट पाकिस्तान का एक स्ट्रांग पॉइंट ये कराची पोर्ट है, यहाँ से इसकी इकोनॉमिक <clears throat> एक्टिविटीज़ भी चलती हैं। इंदिरा जी के परमिशन से यहाँ पर उन्होंने अपना बेड़ा लगाया और कराची पोर्ट पर रात को इतनी ताबड़तोड़ फायरिंग की कि इस पोर्ट के जितने भी ऑयल टैंकर और जहाज़ थे सब जल गए और कहा जाता है कि पंद्रह दिन तक ये धू धू करके जलते रहे।
pakistan यहां भी बर्बाद हुआ। लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आया। कहानी में ट्विस्ट क्या आया? pakistan का उस समय सपोर्ट कर रहा था अमेरिका और भारत का सपोर्ट कर रहा था रसिया। रसिया और india के बीच में कुछ वर्ष पहले इंदिरा जी ने एक समझौता भी किया था कि अगर अमेरिका pakistan को सपोर्ट करेगा तो हम आपको करेंगे। अब इसके तहत जब इस नेवी वाला वार शुरू हुआ तो एक कष्ट हुआ। भारतीय वायुसेना का जो <clears throat> एयरक्राफ्ट कैरियर है, विमान वाहक युद्धपोत जो बहुत बड़ा, जिस पर सब जहाज वहाज रहते हैं, वो बंगाल की खाड़ी में मौजूद था। ईस्ट pakistan को एयर पावर देने के लिए, एयर सपोर्ट देने के लिए, आर्मी को भी सप्लाई करने के लिए ये यहां पर मौजूद था। पाकिस्तानी नेवी ने इस आईएनएस विक्रांत को, विक्रांत को डिस्ट्रॉय करने के लिए अपनी एक पनडुब्बी PNS Ghazi, PNS means Pakistan naval ship, INS means Indian naval ship, PNS Ghazi को यहां से पनडुब्बी को यहां भेजने का प्लान बनाया। लेकिन भारतीय सेना और नौसेना और वायुसेना की स्ट्रेटेजिक स्ट्रेंथ की वजह से यह उसका मिशन किस तरह फेल हुआ, इस इंटरेस्टिंग स्टोरी को आप देखिए। भारतीय वायुसेना ने जैसे पता चला कि यह विक्रांत को मारने के लिए यह जहाज भेजा है, पनडुब्बी भेज रहा है गुप्तचरों से, उन्होंने धीरे से इस विक्रांत को अंडमान निकोबार में शिफ्ट करा दिया और यह सूचना पाकिस्तानी नेवी को नहीं पता चली। विशाखापट्टनम पोर्ट पर सूचना के अनुसार कि यह विशाखापट्टनम पोर्ट पर आएगा। उस समय विशाखापट्टनम पोर्ट पर भारत का एक जहाज आईएनएस राजपूत खड़ा था, जो कि रिपेयर के लिए आया था। <clears throat> भारत ने ऐसी चाल चली कि आईएनएस राजपूत के आसपास विशाखापट्टनम के मार्केट में हवा फैला दिया कि ये बड़े जहाज आ रहा है, बड़ा जहाज आ रहा है, उसके लिए छह महीने का राशन चाहिए, चिकन चाहिए, अंडा चाहिए, मछली चाहिए, दूध चाहिए, ब्रेड चाहिए छह महीने का। तो इस एरिया में हवा फैल गई कि विराट विक्रांत इधर आएगा और माल लेके जाएगा।
भारत यही चाहता था और अपने सारे सोल्जर्स को बोला कि तुम फ़ोन करके चिट्ठी लिख करके भेजो कि हम तो विराट पे जा रहे हैं, विराट पे जा रहे हैं, विराट आ रहा है। क्योंकि उनको पता था कि कोई ना कोई यहाँ गुप्तचर या गद्दार इसको सूचना को दे रहा होगा। यह सूचना पाकिस्तान को मिल गई कि विराट यहाँ पे आने वाला है, जबकि विराट चला गया पोर्ट ब्लेयर। और यहाँ पर एक आईएनएस राजपूत जो कि रिपेयर के लिए आया था, वो खड़ा था। pnsgazi यहाँ पे पहुँचा और जब उसको मारने के नज़दीक के लोकेशन में पहुँचा, आईएनएस राजपूत जो कि रिपेयर में था, वहाँ से टारपीडो फायर किया और pnsgazi को वहीं पर मार के डुबा दिया। pnsgazi की मौत के साथ pakistan ने india के सामने सरेंडर कर दिया, क्योंकि इससे बड़ा लाश वो झेलने में सक्षम नहीं था। इसमें एक इंटरेस्टिंग बात आप जान लीजिए कि जब भारत ने कराची पर हमला किया तो अमेरिका ने pakistan के सपोर्ट में अमेरिका का <clears throat> वारशिप यहाँ पर भेजने का प्लान कर लिया। और यही नहीं, इंग्लैंड ने भी pakistan के सपोर्ट अपना वारशिप भेजने का प्लान किया। भारत तुरंत रसिया से बोला कि आप हमको हेल्प करिए। रसिया ने अपने पूरे वारशिप को यहाँ ला करके बीच में समुद्र में लगा दिया, बोला आओ तो हम बताते हैं तुमको। और रसिया का बेड़ा इनसे पहले पहुँच गया, अमेरिका और इंग्लैंड से, और इस डर से ये बेड़ा इनका आगे नहीं बढ़ा। अदरवाइज रसिया ने बोला कि हम जितना भी मिसाइल और टारपीडो लेके जा रहे हैं एक भी बचा के नहीं आएँगे, मार देंगे, खत्म कर देंगे। <clears throat> तो रसिया ने <coughs> बहुत सपोर्ट किया भारत को, और इसके डर से इनकी आर्मी, इनकी नेवी यहाँ पहुँचने नहीं पाता। अमेरिका ने अपने बेड़े को भेज दिया तो उसमें बेड़े मतलब एक बड़ा वारशिप है, उसके पीछे पीछे आगे पीछे सपोर्ट के लिए कितने छोटे शिप होते हैं, वो होता है वारशिप, इधर बड़ा है, साइड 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 ऐसे चलते हैं, तो पूरा बेड़ा है, वो बेड़े को यहाँ पे आने नहीं दिया। और इस तरह रसिया ने अपनी दोस्ती निभाई और भारत ने pakistan को लोंगेवाला में, कराची में, श्रीनगर में और इधर आईएनएस गाजी में और bangladesh में इतना बुरी तरह पीटा कि पाकिस्तानी आर्मी में हाहाकार मच गया। और पाकिस्तानी आर्मी के, इसको थोड़ा अच्छे से लिख लेने दो, ये संख्या मुझे बड़ा अच्छा लगती है, 93,000 सोल्जर्स ने सरेंडर किया indian आर्मी के सामने। <clears throat> पाकिस्तानी आर्मी का पूर्वी pakistan में जो चीफ था जनरल नियाजी, उसने लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के सामने <clears throat> आत्मसमर्पण किया और 93,000 सोल्जर्स ने सरेंडर किया।
ये सारे सोल्जर्स <clears throat> पीओडब्ल्यू थे, लेकिन जनरल सैम मानेकशॉ ने इनको एक सोल्जर की भांति बहुत ही रिस्पेक्टेड वे में और केयरिंग करके इनको रखा। बाद में सब समझौता हुआ, फिर इनको छोड़ा गया। उस समझौते के बाद भारत ने pakistan के अंदर कई सैकड़ों किलोमीटर तक जो कब्जा कर लिया था, फिर भारत ने समझौते के बाद इसको छोड़ दिया। और इस तरह 1971 war में वीरता का <clears throat> जो प्रदर्शन भारतीय सेना ने किया, आज से कितने साल पहले, पचास साठ, पचास पचपन साल पहले, टेक्नोलॉजी भी कम, परिस्थितियां भी विकट, उस समय हमने ये जो वीरता खेली, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां, और तत्पश्चात पूर्वी pakistan को मुक्त करके एक नया देश बंगाल के नाम पर bangladesh का उदय हुआ। तो भारतीय <clears throat> सेना की इस वीर गाथा को खुद भी सुनिए, बच्चों को सुनाइए, औरों तक पहुंचाइए। इसके बाद पुनः मैं एक बार भारतीय सेना की के और जो ऑपरेशन हैं उनकी वीर गाथा को लेकर के आपके पास आऊंगा। जय हिंद।